Good morning students, welcome back in your science online class. So we have finished our chapter Our Earth. Now here are the keywords from the lesson. So let's start. First is atmosphere. तो क्या होता है एटमॉस्फेयर? एटमॉस्फेयर, स्फीयर का मतलब होता है कोई भी गोला, और atmosphere the layer of air around the earth, यानी हमारी जो धरती है उसके जो चारों तरफ की एयर है उसके चारों तरफ उसको क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर। ठीक है, अब है planet, a body which revolves around the sun. कैसी बॉडी जो सन के चारों तरफ चक्कर लगाती है फिक्स पाथ में, उनको क्या कहते हैं? प्लैनेट। और हमारे पास कितने प्लैनेट्स हैं? Eight. Crust, the upper most solid layer of the earth, जो हमारी अर्थ के ऊपर जो पपड़ी है उसको क्या कहते हैं? Crust. Core, the interior of the earth. जब हमने अर्थ का मॉडल देखा था, उसको काट के देखा है, तो उसके जो अंदर एकदम पार्ट है उसको क्या कहते हैं? कोर, अंदर का part. Axis, the imaginary line passing through the earth on which it rotates. तो एक्सिस क्या है? एक इमेजिनरी लाइन है जिसके ऊपर हमारी जो अर्थ है वो क्या करती है? रोटेट करती है। हम्म? अब है ऑर्बिट। ऑर्बिट क्या है? ये इमेजिनरी लाइन जो हमारी अर्थ इस पर रोटेट करती है, और orbit the imaginary line on which the planets revolve, जो चारों तरफ चक्कर लगाती हैं वो है ऑर्बिट। और एक्सिस है एक इमेज, दोनों ही इमेजिनरी हैं यानी काल्पनिक हैं। Now rotation, rotation क्या होता है? स्पिनिंग, यानी एक ही एक जगह घूमना। जैसे आप जब मशीन में, वॉशिंग मशीन में कपड़े स्पिन करते हो तो क्या होता है? कपड़े एक ही एक जगह घूमते हैं ना, अपनी ही जगह पे। So spinning movement of the earth on its axis, यानी धरती का अपनी ही जगह पे एक ही एक जगह जो घूमती है उसको क्या कहते हैं? रोटेशन। रिवॉल्यूशन का मतलब चक्कर लगाना। Movement of the earth around the sun, earth का सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने को क्या कहते हैं? Revolution. Okay, now we will come to practice zone. Tick the correct option. Three fourth of the earth is covered. अब हमें कहता है हमारी धरती का थ्री फोर्थ पार्ट किससे कवर्ड है? लैंड से, वाटर से, एयर से, soil. So the correct option is water से, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं? Blue planet. Interior of the earth, अभी पढ़ा इंटीरियर ऑफ अर्थ को क्या कहते हैं? Core. Okay, next rotation of the earth. Rotation से क्या होता है? आपकी डेज होती हैं, नाइट होती है, यानी बोथ ऑफ देम। और रिवॉल्यूशन से क्या होता है? आपके सीजन्स होते हैं। ठीक है, what do you understand by these terms? अभी हमें डिफाइन करना है ऑर्बिट। तो ऑर्बिट क्या है? Orbit is an imaginary line on which the planet क्या करती है? हमारी जो प्लैनेट है सॉरी ऑर्बिट क्या है? The M, हाँ, orbit is the imaginary line on which चारों तरफ जब चक्कर लगाते हैं उसको, इसलिए इसका डेफिनेशन क्या है? The imaginary line on which the planet revolves. Now atmosphere, atmosphere क्या है? The layer of air around the earth. Earth की चारों तरफ जो लेयर है एयर की, हवा की, उसको क्या कहते हैं? एटमॉस्फेयर। रोटेशन, स्पिनिंग मूवमेंट, यानी जो एक ही एक जगह घूमना, so spinning movement of the earth on its axis. Orbit बार बार बता रहे हैं रोटेशन। रोटेशन क्या होता है? Movement of the spinning movement of the earth on its axis. और ये होता है रिवॉल्यूशन में ऑर्बिट के चारों, मतलब ऑर्बिट में रिवॉल्यूशन में क्या होता है, एक फिक्स ऑर्बिट में चारों तरफ चक्कर लगाते हैं ना, तो revolution movement of the earth around the sun, है ना, और rotation spinning movement, okay, on a एक एक्सिस पे। Now what is solar system? तो सोलर सिस्टम क्या होता है? The sun and the eight planets make our solar system. How did Ferdinand Magellan prove that the earth is round in shape? तो फर्डिनेंड मैगलिन ने कैसे प्रूव किया? सो, उन्होंने एक अपनी सी में, एक समुद्र में यात्रा शुरू की and he started a journey from the sea. और थोड़े दिनों बाद क्या हुआ, वो वापस अपनी ही जगह पर आ गए, यानी यहाँ से उन्होंने जैसे यहाँ से स्टार्ट किया और घूमते घूमते वापस वो अपनी ही जगह आ गए। That means it proves, हाँ, कि हमारी जो अर्थ है वो राउंड इन शेप, आप गोल चीज़ पे घूमते हो किसी पे तो आप वापस उसी जगह आ जाते हो। How much time does the earth take to complete one rotation? एक रोटेशन को लेने के लिए हमारी कितना अर्थ लगाती है? या तो लगाती है ट्वेंटी फोर आवर्स या one day. Okay, which are the five main season? अब फाइव मेन सीजन्स हमारा पहला कौन है? समर। समर के बाद में हमारा क्या आ जाता है? आपका रेनी। रेनी के बाद में आपका ऑटम, ऑटम के बाद में विंटर और आपका स्प्रिंग। ओके, फाइव सीजन्स है ना, वन टू थ्री। रेनी को हम लोग मानसून भी बोलते हैं। Why is earth a unique planet? हमारा अर्थ यूनिक क्यों है? Because our earth is a unique planet because it has given us, क्या क्या देता है हमें? एयर, वाटर, फिर प्लांट्स, है ना, एंड एनिमल्स। इसलिए ये क्या है? Unique. Okay, now draw the picture of solar system and label all the eight planets. ये डायग्राम मैं आपको बना के भेजूंगी और आप उसको अपनी कॉपी में ड्रॉ कर लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन है, what will happen to the length of the day if the speed of the earth rotation increase. अब आपको पता है रोटेशन आपकी क्या होती है, ट्वेंटी फोर आवर्स में, है ना। अगर स्पीड को हम बढ़ा दें, ठीक है, तो क्या होगा, The length of the day if the speed of the earth rotation increase. अगर हम लोग अपना इसकी अर्थ की रोटेशन को बढ़ा देंगे, है ना, तो क्या होगा, जो हमारे दिन है वो क्या होंगे, छोटे हो जाएंगे। क्योंकि जैसे फॉर एग्जांपल आपको कहीं जाना है और अगर आप गाड़ी की, आपको यहाँ से दिल्ली जाना है, ठीक है, आप एक स्पीड पे चल रहे हो, मान लो आपको ट्वेंटी फोर आवर्स लगते हैं, लेकिन अगर आप गाड़ी की स्पीड बढ़ा दोगे तो क्या होगा, आप जल्दी पहुँच जाओगे, है ना। उसी तरह कि अगर हम लेंथ ऑफ the day, अब हमारा जो दिन ट्वेंटी फोर आवर्स का है, अगर हम उसकी स्पीड बढ़ा देंगे तो वो जल्दी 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 अपने एक्सिस पे घूमेगा, और जल्दी घूमेगा तो क्या होगा, हमारा दिन छोटा हो जाएगा, क्योंकि काम फटाफट हो जाएगा, है ना। जैसे इस गाड़ी की स्पीड बढ़ाओगे तो कहीं भी जाना होगा तो आसानी से पहुंच जाओगे। इसी तरह हमारा जो, अगर हम अर्थ की रोटेशन इंक्रीज़ कर देंगे तो जो हमारा लेंथ होगा दिन का वो क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। ओके, तो इसके साथ ही हमारा ये लेसन फिनिश होता है। ओके, thank you children, अच्छे से इस लेसन की रीडिंग लगाइएगा।